हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज मैं क्रोशिया का डिज़ाइन आपके साथ शेयर करूंगी, कैसे हमने क्रोशिया से ये फ्लावर बनाना है और बहुत ही आसानी से हम इस फ्लावर को बनाएंगे। जैसे कि अगर आपको क्रोशिया चलाना नहीं आता तो मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कैसे हमने क्रोशिया को चलाना है और कैसे फ्लावर को बनाना है। देखिए कितना सुंदर फ्लावर हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। ये देखिए आपने वूल लेनी है और उसमें एक नोट सी लगानी है। देखिए कैसे लगाएंगे, ऐसे ये क्रोशिया लेना है आपने और ये फंदा सा हमारा बन जाएगा ऐसे, ठीक है। ये मैंने बारह नंबर का क्रोशिया लिया हुआ है। तो एक उंगली में ऐसे हमने वूल को लपेटना है और ये जो धागा है ना इसको हमने ऐसे पकड़ना है और फिर इस पे ऐसे राउंड मारते हुए ऐसे छः हमने चेन बनानी है। एक चेन बना ली, ये देखिए ऐसे लपेटेंगे और ऐसे निकाल लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः चेन देखिए ऐसे बन जाएगी। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे ना तो ये क्रोशिया चलाना हमें आ जाएगा। अब ये देखिए सिक्स चेन हमने बना ली है। अब इसको क्या करेंगे, देखिए सबसे लास्ट वाले में ना हमने ऐसे करना है, ये क्रोशिया डालना है और ऐसे लपेटते हुए इसको ऐसे दोनों में से निकाल लेंगे। ये देखिए राउंड शेप सा आ गया। अब हमने ये देखिए चार स्टिच बनानी है, ऐसे चेन बनानी है। एक, फिर ऐसे लपेटेंगे, फिर ऐसे निकाल लेंगे, दो, फिर ऐसे लपेटेंगे, ऐसे निकालेंगे, तीन, फिर ऐसे लपेटेंगे और ऐसे निकाल लेंगे, चार, ठीक है। और डबल इस पे ऐसे लपेटना है, एक हो गया और ये दो हो गया। फिर इसमें हमने ऐसे देखिए डालना है होल में और ऐसे निकाल लेना है, ठीक है। अब फिर लपेटेंगे और ऐसे निकालेंगे, एक बारी हो गया, फिर ऐसे लपेटेंगे और ऐसे निकाल लेंगे, दो बारी, और फिर ये तीन बारी ऐसे करना है। फिर से ऐसे डबल लपेटेंगे, ये देखिए डबल लपेट लिया और फिर से इस होल में ही डालेंगे, ये देखिए ऐसे।
और आपने फिर से ऐसे लपेट के फिर एक बारी निकालना है, फिर लपेटेंगे ऐसे दो, फिर ऐसे ये तीन, ठीक है। फिर से डबल लपेट के फिर से इसी होल में डालेंगे और ऐसे ही बनाते जाना है। वन टू और थ्री, फिर से ये डबल करा, वन टू एंड थ्री। ये देखिए फाइव टाइम्स हो गया, one two three four five. अब देखिए क्या करना है, ये पेटल जैसे रोज़ की पेटल नहीं होती, हमने सेम वैसे ही बनाना है। ये देखिए अभी हमारी फाइव टाइम्स हमने बना लिया। अब इसको हमने ऐसे देखिए करना है और इसको एक बार में ऐसे बंद कर देना है, ठीक है। ये हमारी पेटल बन जाएगी। इसको आप थोड़ा सा ऐसे कर लीजिए, ये देखिए जैसे ये हमने बनाई हुई है ना, पेटल बन गई है, सेम ऐसे ये देखिए ये बन गई है। अब फिर से हमने वैसे ही बनाना है, फिर से फोर चेन बनानी है, वन टू थ्री फोर और फिर डबल ऐसे लपेट के फिर से सेम वैसे ही बनाना है। देखिए one two and three, three बारी करके फिर से डबल लपेटेंगे, एक दो एंड ये देखिए, देखिए थ्री टाइम हो गया, one two and three, two times और करना है हमने। ये देखिए डबल लपेटेंगे पहले, ये देखिए एक दो तीन, फिर से डबल लपेट के फिर से एक दो और ये तीन। ये देखिए फाइव टाइम्स हो गया। इसको थोड़ा सा आप इकट्ठा कर लीजिए और ये अब यहाँ पर बंद करना है हमने। ये देखिए ऐसे ऐसे देखिए बंद हो गया। अब फिर से सेम वैसे ही बनाना है, फिर से फोर चेन बनानी है हमने, one two three four, double लपेटेंगे ऐसे, वन टू थ्री, फिर से डबल लपेटेंगे, वन टू थ्री, फिर से डबल लपेटेंगे, वन टू थ्री।
वन टू थ्री, देखिए फाइव टाइम हो गया। अब इसको हमने बंद करना है ऐसे, ठीक है। ये देखिए थ्री पेटल हो गई, टू पेटल्स और बनानी है हमने। वन टू थ्री फोर, इसको डबल लपेटना है पहले, वन टू, फिर यहाँ से ऐसे होल से निकालेंगे और ऐसे लपेट लपेट के ऐसे निकालते चले जाएंगे। ये देखिए फोर हो गई और ये एक और बनाएंगे, फाइव हो जाएगी। टू थ्री, इसको क्लोज़ करेंगे। ये देखिए फोर पेटल्स हमने बना लिए। वन पेटल और बनाएंगे, one two three four, double करेंगे और ये वन होगी, टू हो गई, थ्री फोर एंड फाइव। इसको क्लोज़ करेंगे अब। ये ये देखिए क्लोज़ कर दिया मैंने। देखिए फाइव पेटल हमारी बनकर तैयार हो गई है। और इसको थोड़ा सा हम यहाँ से बंद करेंगे ताकि ये एक जैसा एक सार लगे ऐसे। अब यहाँ नॉट लगा लेंगे हम। ये देखिए नॉट लगा ली। अब इसको कट कर लेते हैं। अब ये जो धागा हमने कट किया है ना, इसको अंदर ही हमने कर लेना है। ये देखिए कैसे करेंगे, अंदर आपने क्रोशी को डालना है ऐसे और इस धागे पे ऐसे लपेट कर इसको अंदर को कर लेना है, जिससे ये दिखाई नहीं देगा। ये देखिए, और ये हमारा ये देखिए, रोज़ बन गया है हमारा। देखिए फ्लावर, ऐसे ही आप भी बना सकते हैं। और जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे आपको क्रोशिया चलाना भी आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, बताने का आपको तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.